Hello students, welcome back to another video. You are watching Maths with Abhinav Batra. हम सोल्व कर रहे हैं 1000 JEE Mains और एडवांस में आए Previous Year Questions। आज जो हम क्वेश्चन स्टार्ट कर रहे हैं वो है 141 से स्टार्ट होगा। ये जो चैप्टर है वो बेस्ड है Indefinite Integrals पर, ठीक है, Indefinite Integrals पर। पहले हमने काफ़ी सारे क्वेश्चंस अलग-अलग चैप्टर्स पे कवर किए हैं। अगर हमने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं तो make sure you watch those videos, ठीक है। आज हम पढ़ते हैं Indefinite Integrals पे, उसके बाद हम पढ़ेंगे डेफिनेट integrals। धीरे धीरे हम सभी के सभी JEE Mains और एडवांस में आए, यानी JEE का पूरा का पूरा सिलेबस, उसके सारे के सारे JEE Mains और एडवांस वाले क्वेश्चंस पूरे करेंगे। और हाँ, ये बात मैं पहले बता चुका हूँ, जो ईयर्स वाइज 22, 23 और 24 के हैं वो पूरे के पूरे पेपर सॉल्व करेंगे, ठीक है। उनके क्वेश्चंस मैं इसमें इंक्लूड नहीं करूँगा, ठीक है। चलो करते हैं क्वेश्चन सॉल्व। आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर 141, जो क्या कहता है, अगर ई एक्स के साथ cos x plus seven sine x d x है, इसका इंटेग्रल है, तो वो आएगा e raise to power two x g x plus c, c एक कांस्टेंट है इंटीग्रेशन का, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, g at zero plus g at pi by two, ठीक है। सबसे पहले तो देखो हमें ना एक फॉर्मूला पता होना चाहिए। वो फॉर्मूला क्या कहता है कि अगर हमारे पास इस तरह का है e raise to power a x sine b x d x, अगर इस टाइप का हमारे पास कोई भी इंटेग्रल है तो हम उसको लिखते हैं e raise to power a x divided by a square plus b square, और इधर बनेगा a sine b x plus, इसके साथ ही plus no minus b cos b x plus c, ठीक है। ये एक टाइप होता है जिसमें अगर e raise power a x into sine b x का इंटेग्रल है तो बनेगा e raise to power a x divided by a का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर और ब्रैकेट में a sine b x minus b cos b x plus c. और अगर सिमिलरली ऐसा ही e raise to power b x into cos b x का होता, ठीक है, e raise to power a x, यहाँ पर सेम रखते हैं e raise to power a x, e raise to power a x और इधर रखते हैं cos e raise to power a x, इधर cos, cos of b x, तो ये बनता है e raise to power a x divided by a square plus b square, अंदर वही term a cos b x plus b sine b x plus c, ठीक है। ये हमारे एक फॉर्मूलाज होते हैं जो हमें पता होने चाहिए, ठीक है। अब इसी फॉर्मूला को थोड़ा यूज़ करते हुए हम इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग करेंगे। कैसे? अब अगर हम थोड़ा सा कंपेयर करें तो ए की वैल्यू यहाँ पर क्या दिख रही है, 2, तो जो हमारी टर्म है वो क्या है, अगर देखो मैं इन दोनों के इंटीग्रल को अलग अलग कर दूँ, इसको इसके साथ भी और इसको इसके साथ भी, ये बनेगा इंटीग्रल ऑफ ई की two x into सेवन साइन एक्स, और एक बनेगा e की power two x cos x, इसका इंटेग्रल विद डी एक्स, इसका भी इंटेग्रल विद डी एक्स। मैंने इनको सेपरेट कर दिया, स्प्लिट कर दिया, दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया। अब देखो इसमें जो सेवन है, सीधी सी बात है, ये सेवन है जो, ये तो बाहर आ जाएगा। सेवन बाहर आने से e की power a x into sine b x, इसका इंटेग्रल क्या था, देखो इसी फॉर्म का होगा। इसको हम क्या लिख सकते हैं, सेवन बाहर अंदर e की power two x divided by क्या था, a का स्क्वायर प्लस b का स्क्वायर। b क्या था, साइन एक्स के साथ, साइन के साथ x के साथ जो कोफिशिएंट था वो वन था, तो टू का स्क्वायर प्लस वन का square into a sine b x, that is two sine x minus b that is one cos x, ठीक है, ये था। प्लस ये वाली टर्म क्या बनेगी, e की power two x by two का स्क्वायर प्लस वन का square cos x, that is हमारा ये वाला फॉर्मूला लगेगा। ये क्या बनेगा अंदर, a cos b x that is two cos x plus one sine x, ठीक है। हमने इसको इन फॉर्मूलाज के अकॉर्डिंग लिख दिया। अब हम यहाँ से क्या करते हैं, इनको थोड़ा सा मल्टीप्लाई करते हैं और कॉमन लेने की कोशिश करते हैं। ये बनेगा सेवन ई की power two x divided by five, ये पहली टर्म मल्टीप्लाई होगी टू साइन एक्स माइनस ये पूरी टर्म कॉस के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो सेवन ई की power two x by five cos x plus two cos x into e की power two x by five plus sine x into e की power two x by five. अब देखो क्या क्या चीज़ें कैंसिल आउट हो सकती हैं, उसको हम कैंसिल आउट करते हैं और सॉल्व करते हैं। देखो यहाँ से हम कॉमन ले लेते हैं, कॉमन तो क्या है, साइन को साइन के साथ देखो करने की कोशिश करते हैं, ये और ये टर्म। इसमें क्या है देखो, ये कोफिशिएंट क्या है सेवन इंटू टू फोर्टीन और ये क्या है एक, तो बनेगा fifteen, fifteen by five of sine x into e की पावर टू एक्स माइनस, देखो ये माइनस सेवन बाई फाइव है, ये टू बाई फाइव है, तो minus five by five of e की power two x into cos x. ये बना three e raise to power x sine x, e raise to power two x था, माइनस ई की power two x cos x. ये हमारा इस टाइप का बना। अब देखते हैं हमारा जब कंपैरिजन करते हैं तो क्या आता है। जो आंसर था वो क्या था, g at zero and g at pi by two, और ये जो वैल्यू थी क्या आ रही थी, जी एक्स की वैल्यू। यहाँ से अगर हम कंपेयर करें, हमें क्या कंपेयर करें, ई की power two x g x. यहाँ से ई की पावर टू एक्स कॉमन ले लेते हैं, अंदर बचेगा three sine x minus cos x, और हमें कंपेयर करना था ई की power two x into g x से। अब देखो सिंपल सी बात है, यहाँ से सीधा सीधा दिख रहा है कि जी एक्स की वैल्यू क्या है, ये वाली, तो g x can be written as three sine x minus cos of x. हमें क्या चाहिए, g at zero and g at pi by two.
ठीक है, g at zero, sine zero zero, cos zero one, that is minus one. Pi by two, sine pi by two one, that is three minus zero equals to three. अब हमें क्या चाहिए था, इनका सम, इन दोनों को ऐड करना। ऐड करेंगे जब हम इन दोनों टर्म्स को ऐड करेंगे वो बनेगा three minus one that is two, और ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये आया था JEEMain 2020 में, 2020 में क्वेश्चन आया। देखो मैं तुम्हें एक बात कहता हूँ, अगर तुम्हारे एनसीईआरटी के integrals काफ़ी अच्छे से सॉल्व हो रहे हैं, that means तुम्हें पूरी एनसीईआरटी आती है और तुम मिसलेनियस एक्सरसाइजेस भी कर पा रहे हो तो, और फॉर्मूलाज तुम्हें याद हैं। एक्चुअल में मैं किसी को भी सजेशन नहीं देता कि ट्वेल्थ क्लास में तुम एनसीईआरटी पढ़ो, that is a very bad choice. तुम्हें पढ़नी चाहिए एलिमेंट्स, एटलीस्ट एलिमेंट्स पढ़ो, ठीक है, क्योंकि बोर्ड, बोर्ड में काफ़ी हेल्प हो जाती है। और अगर तुमने एलिमेंट्स पढ़ी होगी तो तुम्हें फॉर्मूलाज काफ़ी अच्छे से याद रहेंगे, क्योंकि एनसीईआरटी में जैसे कि सारी एक्सरसाइज के क्वेश्चंस मिलाकर ना एलिमेंट्स में एक एक्सरसाइज में होंगे, इवन एग्जाम्पल्स भी ज़्यादा होंगे, पूरे एनसीईआरटी का पूरा चैप्टर और एलिमेंट्स के दो एक्सरसाइज के एग्जाम्पल्स, इतना फ़र्क है। ठीक है, तो अगर आपने अच्छे से पढ़ा होगा ना तो आपको फॉर्मूलाज याद होंगे। अगर फॉर्मूलाज याद हैं तो integrals, डिफरेंशिएशन ये कोई भी उखाड़ देगा, कहीं से भी कर सकते हो। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन था और आसान था। नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। JEEMain 2016 में आया क्वेश्चन, जिसमें हमें क्या गिवन है, one by x cube into one plus x six की power two by three d x, ये है f x into one plus x की पावर माइनस सिक्स की power one by three plus c, c constant of integration है, तो सिक्स ऑफ एफ एक्स कितना होगा। ठीक है, हम क्या करते हैं, आ, हम्म, हम करते हैं यहाँ से ना कॉम, इसको लिख देते हैं पहले तो यहाँ से one by x cube into one plus x की पावर सिक्स की two by three d x, इसका इंटेग्रल है ना। हम क्या करते हैं नीचे से ना एक्स की सिक्स कॉमन लेते हैं, एक्स क्यूब तो पहले ही था, यहाँ से ना एक्स सिक्स कॉमन निकालने की कोशिश करते हैं। जब कॉमन निकालते हैं बनेगा one plus one by x की पावर सिक्स, इसकी पावर टू बाई थ्री, पर जो एक्स की पावर सिक्स निकालेंगे ना उसका भी टू बाई थ्री होगा। ठीक है, इसको थोड़ा स्पेस दे के लिखता हूँ मैं अभी। देखो एक तो ये रहेगा, जो अब क्या था एक्स की सिक्स हमने कॉमन लिया था, पर वो एक्स की सिक्स नहीं है, उसकी पावर टू बाई थ्री भी थी तो वो भी बाहर आएगा। ठीक है, मैंने इसको इस फॉर्म में लिख दिया। अब इसको क्या करेंगे, यहाँ पर लिखते हैं वन बाई एक्स क्यूब तो अलग है, इधर इधर ये, ये भी ठीक है, एक्स वन बाई एक्स की पावर सिक्स प्लस वन का टू बाई थ्री। ये जो इसको सॉल्व करेंगे ये क्या बनेगा, देखो एक्स सिक्स की पावर टू बाई थ्री, तो एक्स की power six into two by three, three इसको कट करेगा टू पर, दैट इज एक्स की पावर फोर, तो वन बाई एक्स की power four into d x. हमने इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर दिया। अब यहाँ से ये बना वन बाई एक्स की power seven into one plus one by x की पावर सिक्स की power two by three into d x, इसका इंटेग्रल। देखो अब क्या कर सकते हैं, वन बाय हम ना सब्सिट्यूट कर देते हैं, पुट करते हैं, क्या, put one plus one by x की power six is equal to t. ये क्या बनेगा, जब उसका डिफ्रेंशिएशन लेंगे ये बनेगा, पहले इसको लिखते हैं one by one plus x की पावर माइनस सिक्स है ना, इज इक्वल टू टी, ये है। अभी क्या बनेगा, माइनस सिक्स एक्स की power minus six minus one d x is equal to d t, that is minus six by x की power seven d x is equal to d t, जहाँ से डी एक्स की वैल्यू है जो, यानी डी एक्स बाई एक्स की पावर सेवन की वैल्यू वो आएगा d t by minus six. तो मेरे पास जो ये टर्म थी डी एक्स बाई एक्स की पावर सेवन, इसकी जगह मैंने क्या लिख दिया, d t by minus six, और ये टर्म मेरी बनी one plus, sorry one plus की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने पूरे को सब्सिट्यूट किया था। ये जो हमारी टर्म बनेगी ये बनेगा टी की पावर टू बाई थ्री, ठीक है। अब क्या करते हैं, इसको ऊपर ले जाते हैं टी की power minus two by three, integral है ये, by minus six d t. जब इस इंटेग्रल को सॉल्व करेंगे बनेगा टी की power minus two by three plus one by minus two by three plus one, बाहर माइनस वन बाई सिक्स पहले ही रखा हुआ है, इंटू, अच्छा डी टी तो गायब हो गया है ना। जब हम इसको सॉल्व करते हैं ये जो हमारी टर्म है वो क्या बनेगी, माइनस वन बाई सिक्स बाहर है, ऊपर बना टी की power minus two by three plus one by one by three, तो इधर टी की पावर भी क्या बन जाएगी, वन बाई थ्री बन जाएगी, टी की पावर बनी वन बाई थ्री, नीचे वन बाई थ्री, जब ये मल्टीप्लाई हो बनेगा minus one by two t की पावर वन बाई थ्री, पर टी क्या था, one plus one by x की पावर सिक्स था, इसकी पावर वन बाई थ्री प्लस का सी, क्योंकि हमने इंटेग्रल कर दिया तो एक कांस्टेंट भी आ जाएगा, तो हमारी ये वैल्यू आई। अब हम कंपेयर करते हैं, एफ किससे कंपेयर करना था हमें, f x into one plus x की पावर माइनस सिक्स, ठीक है, वही आ चुका है, वन प्लस वन बाय यानी x की पावर माइनस सिक्स हो या वन बाई एक्स की पावर सिक्स हो, तो ये टर्म प्लस ये टर्म आ गया। और यहाँ पर उन्होंने क्या दे रखा था, बस हमें एफ एक्स। तो एफ एक्स की वैल्यू हम कंपेयर करें क्या आएगी, माइनस वन बाय टू। तो हमें क्वेश्चन क्या पूछा, हमें वैल्यू बतानी है six of f x, six into f x. F x की वैल्यू क्या है, minus one by two, multiply करने पे आएगा माइनस थ्री, जो कि हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। आसान क्वेश्चन है, अगेन बहुत आसान है, बहुत आसान, ठीक है, काफ़ी आसान क्वेश्चन है, कर सकते हो बड़े आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ, so the next question is, अगर हमें ये दे रखा है कि इंटेग्रल दे रखा है, इसकी वैल्यू है टेंजेंट एक्स की power a plus c tangent x की पावर बी, तो हमें a plus b plus c की वैल्यू बतानी है, ठीक है। हाँ, सी यहाँ पर है, ठीक है, हमने वैल्यूज कंपेयर करनी है और फिर उसका ये वैल्यू निकालनी है। देखो इस टाइप का क्वेश्चन काफ़ी आया हुआ है और ये क्वेश्चन है जो ये आया है 2016 में, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस में ना वो साथ आया नहीं, वो क्रॉप हो चुका है, बट मैं तुम्हें बताता रहूँगा कब कब आया वो क्वेश्चन। तो ये आया है 2016 में। अब इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले मैं इसको इंटेग्रल को कैसे लिख सकता हूँ, one by cos square x. अब देखो इसको क्या लिख सकते हैं, साइन टू एक्स को two sine x into cos x इसका डी एक्स, ठीक है। उसको हमने इस फॉर्म में लिख दिया, ये बना one by cos square x into ये बना फोर, फोर जब रूट से बाहर आएगा आएगा टू, और बाकी आएगा साइन एक्स की पावर भी वन बाय टू और कॉस एक्स की पावर भी one by two into d x. अब यहाँ पर अगर हम राइट करते हैं, और ये अभी इंटेग्रल में है, तो किसका इंटेग्रल है ये। अब हम क्या करते हैं, यहाँ से ना एक तो बनेगा वही साइन एक्स की पावर यानी वन बाई टू, और वन बाई टू तो ये बाहर आ गया, अंदर क्या बचा कोस स्क्वायर एक्स और कोस की पावर वन बाई टू, तो ये बनेगा कोस की power two plus one by two that is five by two x ऊपर डी एक्स, ठीक है। एक्चुअल में ना क्वेश्चन है जो वो इसकी पावर ना टू नहीं है, क्वेश्चन इसकी पावर ना थ्री आएगी, ठीक है, इसकी पावर थ्री है, तो यहाँ पर भी हमारी पावर थ्री हो जाएगी, यहाँ पावर थ्री, यहाँ जब थ्री के साथ वन बाई टू ऐड होगा तो ये फाइव बाई टू नहीं, ये बनेगा सेवन बाई टू, ठीक है। अब हम सॉल्व करते हैं इसको। हम क्या करते हैं इसको सिंप्लीफाई करने के लिए, इधर भी कोस की पावर फोर एक्स से डिवाइड कर देते हैं, यहाँ भी ऊपर भी कर देते हैं one by cos raise to power four x. ऐसा करने के बाद क्या बनेगा, इंटेग्रल बनेगा, वन बाई टू बाहर रहेगा, इधर बनेगा कोस की power four x that is secant की power four x d x, नीचे क्या था साइन एक्स की पावर वन बाई टू, और जब ये कटेगा तो सेवन बाई टू में से फोर माइनस होगा तो बनेगा माइनस वन बाई टू, तो कोस एक्स की power minus one by two. अब यहाँ से जब हम इसको सॉल्व करेंगे, देखो पहले थोड़ा सा ना सिंप्लीफाई कर देते हैं, कैसे वो देखना, ये बनेगा वन बाई टू इंटेग्रल में secant raise to power four x, नीचे बनेगा साइन एक्स की पावर वन बाई टू और नीचे कोस एक्स की power one by two. Actual में साइन एंगल एक्स की पावर वन बाई टू नहीं है, ये पूरे इसकी वैल्यू है, ठीक है, ये ध्यान रखना। ये बनेगा साथ में डी एक्स, ये बनेगा वन बाई टू बाहर secant raise to power four x d x by tangent x की पावर वन बाई टू, ठीक है। अब यहाँ से हम क्या करते हैं, पुट कर देते हैं टेंजेंट एक्स को टी, टेंजेंट एक्स को पुट कर देते हैं टी, तो secant square x d x की वैल्यू आ जाएगी डी टी। तो यहाँ से ये क्या बनेगा, इंटेग्रल वन बाई टू बाहर है, सी, इसको ना secant square x into secant square x लिख देते हैं हम, पुट उसके बाद करता हूँ मैं, वो क्यों करूँगा वो भी देखना, नीचे था टेंजेंट एक्स की पावर वन बाई टू। इसको मैं क्या करता हूँ, एक तो सीकेंट स्क्वायर एक्स रख देता हूँ, इसको हम लिख देता हूँ, एक तो सीकेंट स्क्वायर एक्स पड़ा है, एक बनेगा one plus tangent square x d x, integral बाहर वन बाई टू और नीचे क्या है टेंजेंट एक्स की पावर वन बाई टू। इसको ना थोड़ा सिंप्लीफाई कर दिया तब ये जाके बना। अब हम क्या करेंगे, जब हम इसको यहाँ लिखेंगे वन बाई टू बाहर है इंटेग्रल, अब पुट कर देते हैं secant square x d x की value d t, that means इसकी और इसकी वैल्यू क्या थी डी टी, नीचे क्या था टी की पावर वन बाई टू, ऊपर क्या है वन प्लस टी का स्क्वायर, ठीक है। अब जब हम इसको सोल्व करेंगे वन बाई टू बाहर रहेगा, इंटेग्रल रहेगा डी टी में, ये बना है one by root t plus t की power two minus one by two, ठीक है, ये सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, अगेन वही वन बाई टू बाहर इंटेग्रल में इंटेग्रल है ये, ठीक है, टी की power minus one by two का और किसका इंटेग्रल है ये, टी की पावर थ्री बाई टू का डी टी, इसका एक साथ ही रख देते हैं, ठीक है, इस पूरे का इंटेग्रल है। हम्म हम्म सिलेक्ट नहीं हो रहा, वाह, पता नहीं क्या हो गया इससे, अनबिलीवेबल। थोड़ा इसको सही से लिख देते हैं, ये ब्रैकेट इस पूरे का इंटीग्रल है। अब जब हम करते होते हैं t की माइनस वन बाई टू बनेगा, t की power minus one by two plus one, नीचे minus one by two plus one plus t की power three by two plus one by three by two plus one, ये इंटीग्रल रहेगा। जब इसको सॉल्व करेंगे ये क्या आएगा, वन बाई टू टी की पावर वन बाई टू और नीचे भी वन बाई टू, ठीक है, प्लस टी की power five by two by five by two, ठीक है। अब हम यहाँ से क्या करते हैं, ये टू इसका मल्टीप्लाई हो गया, देखो ये ना टू और ये वाला कट जाएगा, जो हमारा आएगा वो आएगा टी की पावर एक तो one by two plus one by five T की पावर फाइव बाई टू। अब टी किसको पुट किया था हमने, देखो टी पुट किया था टेंजेंट एक्स को, तो उसकी जगह वापस पुट कर देते हैं, ये बनेगा टेंजेंट एक्स की power one by two plus one by five tangent x की पावर फाइव बाई टू। अब देखो सबसे पहले हमें किससे कंपेयर करना है, टेंजेंट एक्स की पावर ए, फिर टेंजेंट एक्स की पावर बी, और टेंजेंट के साथ जो टर्म थी वो क्या था हमारा, देखो टेंजेंट के साथ जो टर्म्स थी वो है सी, सेकंड वाले के साथ। तो यहाँ से जब मैं इसको कंपेयर करता हूँ, मेरा जो कंपैरिजन था वो था टेंजेंट एक्स की power a plus c tangent x की पावर बी से, ठीक है। तो यहाँ से ए की वैल्यू क्या आएगी वन बाई टू, बी की वैल्यू क्या आएगी फाइव बाई टू, एंड सी की वैल्यू क्या आएगी वन बाई फाइव। हमें क्या करना है, a plus b plus c और ऐड करके उसको फाइव से मल्टीप्लाई करना है, तो हम कर देते हैं a plus b plus c, ये क्या बना one by two plus five by two plus one by five, ये बना three plus one by five that is sixteen by five. अब हमें क्या करना है, इसको पूरे को मल्टीप्लाई करना है किससे, फाइव से, तो इसको भी फाइव से मल्टीप्लाई, फाइव से फाइव कैंसिल आउट होगा, आंसर आएगा सिक्सटीन। ये सिक्सटीन हमारा आंसर हो जाएगा। देखो क्वेश्चन बिल्कुल आसान है, काफ़ी आसान क्वेश्चन है, बस फॉर्मूला लगाना है और इंटीग्रेट करना है, दैट्स इट। सिंपल सा क्वेश्चन, बहुत आराम से कर सकते हो।
देखो क्वेश्चन में क्या गिवन है, अगर एक फंक्शन एफ एक्स दे रखे वो ट्वाइस डिफरेंशिएबल है, यानी उसका डबल डेरिवेटिव लिया जा सकता है, पहले एक बार फिर दूसरी बार, तभी वो ट्वाइस डिफरेंशिएबल है, सच that कि इसका mod f x f dash x f dash x f double dash x यानी सेकंड डेरिवेटिव, इसका मॉड यानी इसका डिटर्मिनेंट जीरो है for all values of x and f zero one, f zero one है सारी एक्स की वैल्यूज के लिए, ठीक है, और f double dash x at zero two है, यानी जीरो पे एफ एक्स की वैल्यू वन है और सेकेंड डेरिवेटिव पे जब जीरो वैल्यू एक्स की तो टू है, ठीक है। तो एफ वन कहाँ लाई करेगा, ठीक है। सबसे पहले हम इसको सॉल्व करते हैं, ये क्या है, f x f dash x f dash x f double dash x, इसका डिटर्मिनेंट क्या दे रखा है, जीरो, ठीक है। क्या करते हैं हम इसको f x into f double dash x, यानी इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस इसको इससे करेंगे, minus f dash x into f dash x equals to zero. ये बनेगा f x into f double dash x equals to f dash x f dash x, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर देते हैं, ये बनेगा f dash x double dash x, यानी ये वाली टर्म ऐसी एफ डैश एक्स को नीचे लाते हैं, f dash x equals to f dash x by f at zero. देखो हमने क्या किया अभी तक, सिर्फ डिटर्मिनेंट लिया, डिटर्मिनेंट लेकर हमने उसको इस फॉर्म में लिख दिया। अब, अब दोनों तरफ ना इंटीग्रेट कर देते हैं, इंटीग्रेट कर देते हैं। इंटीग्रेट करने के बाद क्या आएगा, हम, हम x की सारी वैल्यूज के लिए क्या है, for all values of x, for all x, ये सारी जो भी कंडीशन है फॉर ऑल एक्स है, x की सारी वैल्यूज के लिए ऐसा होगा। जब इंटीग्रेट करेंगे क्या बनेगा, देखो नीचे जो टर्म है ऊपर उसका डिफ्रेंशिएशन पड़ा है, तो क्या आता होता है answer, log to the base e f dash x, और इधर क्या आएगा, f at, f at zero, नहीं यार ये एफ एट जीरो नहीं है, एफ एट एक्स है, यानी एफ एक्स है। Let me change a little bit, f x है। अब नीचे कोई टर्म है ऊपर उसका डेरिवेटिव पड़ा है, तो again log to the base e f x plus constant c. अब जो कांस्टेंट होता है ना, जब बाकी टर्म्स लॉग में आ रहे हो तो उसको भी हमें log to the base e constant, यानी वो भी लॉग में ले लेना चाहिए। अब देखो ये क्या बनेगा, log to the base e f dash x equals to, इन दो का क्या होगा, log c plus log d क्या होता है, लॉग सी डी, यानी लॉग एम एन की टर्म्स में तुमने पढ़ा होगा एफ एक्स इंटू सी, दोनों का प्रोडक्ट हो जाता है। अब दोनों साइड हम जब लेते हैं ये लॉग कट जाएगा, लॉग कटने के बाद ये बनेगा एफ डैश एक्स की value I f x into constant, तो कांस्टेंट की वैल्यू क्या आएगी, f dash x by f x. हमें चाहिए क्या था, हमें बोला है एफ जीरो पे वन है, डबल डेरिवेटिव जीरो पे टू है, तो एफ वन कहाँ लाई करेगा। ओके, क्या क्वेश्चन में दे दिया अजीब सा। चलो चलो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ से ना इंटीग्रेट करते हैं दोबारा। जब इंटीग्रेट करेंगे बनेगा सी एक्स, ये आया था ना, इंटीग्रेट कर दिया इसका, इंटीग्रेट हमारे सी एक्स और ये बना log of log to the base e f x plus, अब एक सी तो ले चुके हैं तो सी वन ले लेते हैं, पर लॉग है तो यहाँ पर लॉग सी वन लेना पड़ेगा, ठीक, क्योंकि सी ले चुके हैं ना तो दोबारा वो कांस्टेंट लेते तो log to the base e c one. अब यहाँ से क्या करते हैं, हमें क्या बोला एफ जीरो पे वन है, यानी एक्स जब जीरो पुट करते हैं तो एफ एक्स की वैल्यू वन आ जाती है। तो हम यहाँ पुट करते हैं एक्स जीरो पे वन होती है वैल्यू किसकी, एफ एक्स की। तो c into zero is equal to log to the base e, f x की वैल्यू वन होगी, plus log to the base e c one, log one zero तक ये जीरो, तो log to the base e c one की वैल्यू जीरो, ये हो गया। अब दोनों साइड हम ई ले लेते हैं, तो ई लेंगे तो ये तो कट जाएगा, ये बनेगा, या फिर सिंपल कहते हैं ई सी वन की वैल्यू ई की पावर जीरो जो होती है वन, तो सी वन की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी वन। सी वन की वैल्यू जैसी वन आएगी, हम क्या करते हैं अब, अब उस फंक्शन में किस वाले में, सबसे पहले तो हमारा ये था ना, ये इसमें हम पुट कर दे तो हमारी जो वैल्यू बनेगी वो बनेगी c x is equal to log to the base e f x, और सी वन यहाँ पुट करूँगा लॉग वन ज़ीरो, तो एक तो हमारी ये वैल्यू आ चुकी है एक बार, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इसी में, इसी में आ, कौन सी कंडीशन है, एफ डबल डैश एट ज़ीरो, यानी एक्स की जब वैल्यू ज़ीरो है तो डबल डेरिवेटिव की वैल्यू टू हो जाएगी। या फिर और देखें, बट यहाँ तो डबल डेरिवेटिव आया ही नहीं, डबल डेरिवेटिव तो है ही नहीं इस पिक्चर में पूरे में, कहीं पर भी क्वेश्चन में ना मिस्टेक होगी। यहाँ पर ना डबल डेरिवेटिव की बात नहीं कर रहा, फिर ये ये बात कर रहा है सिंगल डेरिवेटिव की, ठीक है। यहाँ पर कंडीशन की बात हो रही है, एफ एफ डैश एक्स की वैल्यू टू है, यानी ज़ीरो पर जब एफ, दोबारा लिख देते हैं, एफ डैश एक्स की वैल्यू टू है कब, ज़ीरो पर, जब ज़ीरो पुट करते हैं एफ डैश एक्स में, यानी एफ डैश एफ एक्स के डेरिवेटिव में, तो वो वैल्यू टू आ जानी चाहिए। तो हम यहाँ पुट करते हैं अब किस कौन सी कंडीशन में, यहाँ पर एक्चुअल में यहाँ पर भी नहीं है वो, हमें ना ओरिजिनल इक्वेशन यहाँ पर पुट करना पड़ेगा, ठीक है, यहाँ पर पुट करना पड़ेगा। अब ना मैं इस वाली टर्म को ना थोड़ा रीअरेंज कर रहा हूँ। कैसे रीअरेंज करूँगा, मैं यहाँ पे लिखता हूँ, अगर यहाँ से सी एक्स को मैं लिख दूँ log to the base e c one into f x, ठीक है, और यहाँ से इसको लिख दूँ ई की power c x is equal to c one into f x, और एफ एक्स की वैल्यू आ जाएगी ई की c x by c one. अब देखो सी वन नीचे है ऊपर है, बात एक ही है, तो एफ एक्स की वैल्यू आ जाएगी सी वन ई की पावर सी एक्स। ये ना मेरे एफ एक्स की वैल्यू होगी, मतलब पहले कर लेते तो भी ठीक था, अब कर रहे हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है। हमने यहाँ से क्या करना है, इसका ना एक डेरिवेटिव ले लेना। जब ये एफ एक्स है ना, एफ डैश एक्स ले लेते हैं। एफ डैश एक्स क्या बनेगा, सी वन तो पहले ही है, तो सी ई की पावर सी एक्स, ठीक है। अब सी वन की वैल्यू क्या है हमें पता है, सी वन की वैल्यू तो हमें पता है क्या है, टू सॉरी वन, ये तो हम पुट कर देता हूँ, ये एफ डैश एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, सी इंटू ई की पावर सी एक्स। अब एक कंडीशन क्या थी, कंडीशन क्या है जो मैंने बताया, एफ डैश एक्स जीरो पे टू है, एफ डैश एक्स टू है कब, एक्स की वैल्यू जीरो पे, तो एक्स जब मैं जीरो पुट करूंगा यहाँ पर क्या बनेगा, ये बनेगा टू, कब, जब एक्स की वैल्यू जीरो है, तो सी ई की पावर सी इंटू जीरो तो वन बन जाएगा, यानी सी की वैल्यू टू। हमारे पास सी वन की वैल्यू आ चुकी है और सी की वैल्यू भी आ चुकी है। हमें फाइंड क्या करना है, एफ वन बताना है कौन से इंटरवल में लाई करेगा एफ वन। तो एफ वन के लिए क्या चाहिए हमें, हम यहाँ पर इसकी वैल्यूज पुट कर देते हैं। जब मैं इसकी जगह वैल्यू पुट करूँगा क्या बनेगा, यहाँ पर पुट करता हूँ एफ एक्स की वैल्यू क्या आएगी, सी वन, सी वन की वैल्यू वन, ई की पावर टू एक्स, ये है कब, जब एफ एट वन, तो वन इंटू ई की पावर टू, जो ई स्क्वायर, अब ये क्या होता है टू पॉइंट सेवन वन का स्क्वायर, जो ई की वैल्यू होती है ना, जो ई की वैल्यू होती है वो टू पॉइंट सेवन वन होता है, मतलब अप्रोक्सीमेशन, अप्रोक्सीमेशन वैल्यू है। जब हम इसका स्क्वायर करेंगे ये कहाँ आएगा, ये लगभग लगभग ना थ्री से थोड़ा कम है, दैट में इसका स्क्वायर ना नाइन से तो कम आने वाला है, लेस देन नाइन आने वाला है, ठीक है। तो इंटरवल चेक करते हैं, जीरो टू थ्री नहीं, नाइन टू ट्वेल्व नहीं, थ्री टू सिक्स नहीं, सिक्स से नाइन के बीच में लाई करेगा, ठीक है। तो आंसर आ जाएगा हमारा क्या कि ये सिक्स और नाइन के इंटरवल में लाई करेगा, ठीक है। इसकी वैल्यू अब तुम कैलकुलेट करने की कोशिश करोगे ना तो टू का स्क्वायर फोर, फोर से तो बड़ी और नाइन से छोटी, बट वो सिक्स से बड़ी क्यों है, क्योंकि ये टू पॉइंट फाइव के स्क्वायर से भी बड़ा है, तो अप्रोक्सीमेशन से वैल्यू आएगी सिक्स से नाइन के बीच में आएगी, बड़ी वैल्यू आएगी, ठीक है। अप्रोक्सीमेट अप्रोक्सीमेट सेवन पॉइंट समथिंग के अराउंड आ जाएगी, ठीक है। तो इसका जो आंसर है हमारा वो बिलोंग करता है आंसर ऑप्शन सी में।
यहाँ लाई करेगा, ठीक है। एक्चुअल में जो इस क्वेश्चन में कंफ्यूजन जो दे रहा है ना, वो इस, एक तो ये पार्ट गलत दे रखा था, एफ डबल डैश एक्स क्यों गलत था? अब देखो हमें क्वेश्चन देख के तो लगेगा नहीं कि ये गलत है। गलत क्यों है? कि जो हमने ये बनाया ना, यहाँ पर ना कहीं पर भी इस पूरे में कहीं पर भी एफ डबल डैश एक्स था ही नहीं। अगर था ही नहीं that means वो चीज़ है नहीं, ठीक है। वही चीज़ ध्यान देनी थी, बाकी क्वेश्चन सही था। थोड़ा ट्रिक वाला क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन आया था अभी रिसेंट, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ, 2021 में, क्योंकि क्वेश्चन में थोड़ी मिस्टेक है ना, वैसे तो कोई ख़ास बड़ी बात नहीं थी। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा वो है, अगर ये term e raise power two x plus two e की पावर एक्स माइनस ई की power minus x minus one और उसके मल्टीप्लिकेशन में ई की पावर ई एक्स प्लस ई की power minus x d x, उसकी वैल्यू अगर ये आती है तो जी एक्स की वैल्यू बतानी होगी और जी एट जीरो फाइंड करना होगा। देखो इस टाइप का क्वेश्चन देखो बार बार आ रहा है, काफ़ी बार आ रहा है ना, बार बार इस टाइप का क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, that means इस टाइप का पेपर में आएगा। तो देखो इसको हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देते हैं इन टर्म्स को। ये बनेगा ई की पावर, सबसे पहले ई की power two x plus two e की पावर एक्स माइनस ई की power minus x minus one, और साथ में ई की ई की पावर एक्स और इसके हमें ई की पावर माइनस एक्स, कुछ इस तरह का दे रखा है, ठीक है। इसको ना हम इस तरह से लिखते हैं, ई की पावर टू एक्स प्लस ई की पावर एक्स प्लस ई की पावर एक्स माइनस ई की power minus x minus one, मतलब मैंने इसको ना अलग अलग कर दिया इन दो में, और इसका मल्टीप्लाई में क्या है, यही सेम टर्म है। तो ये टर्म क्या बनेगी, देखो हम क्या करते हैं, एक तो इसमें से, इसमें से और ये, तो ये बनेगा हमारा e की पावर x कॉमन ले लेता हूँ मैं, इंटीग्रल तो है ही है, e की पावर x कॉमन लेता हूँ, ये बनेगा e की power x plus one minus e की पावर माइनस एक्स। मैंने ये वाली टर्म, ये वाली टर्म और इस वाली टर्म में से लिया, और ये टर्म एज इट इज़ आ जाएगी e की पावर x माइनस ई की पावर माइनस एक्स, ये वाला और ये वाला टर्म। अब इस पूरे के मल्टीप्लाई में है e की पावर ई की पावर x प्लस ई की पावर माइनस एक्स, ठीक है, ये मल्टीप्लाई में और साथ है dx। अब क्या करते हैं हम, इस टर्म के साथ भी ये मल्टीप्लाई करेंगे और इसके साथ भी ये मल्टीप्लाई करेंगे। ये करने के बाद जो हमारा क्वेश्चन है वो कुछ इस तरह से दिखेगा। ये बनेगा e की पावर x बाहर, अंदर e की power x plus one minus e की पावर माइनस एक्स और ये आएगा e की पावर ई एक्स प्लस ई की पावर माइनस एक्स प्लस इसके यहाँ मल्टीप्लाई होगा तो एज इट इज़ आ जाएगा ई की पावर एक्स माइनस ई की power minus x into e की ई की पावर एक्स प्लस ई की पावर माइनस एक्स और इसके साथ होगा डी एक्स। अब देखो एक चीज़ जो दिख रही है वो क्या है, इसको मैं इससे मल्टीप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। मल्टीप्लाई करने के बाद ये टर्म तो बाहर रहेगी ई की पावर एक्स, और ये इंटेग्रल है, ये पूरे का इंटेग्रल है अभी तो, ठीक है। पूरे के इंटेग्रल में ना यहाँ से लेकर यहाँ तक ब्रैकेट जो लगेगी वो जैसे यहाँ पूरा इस पूरे तक। अब ई की एक्स मैंने इस टर्म को इससे मल्टीप्लाई करूँगा, ई की एक्स को मल्टीप्लाई कर दूंगा किससे, ई की पावर ई एक्स प्लस ई की पावर माइनस एक्स, और ये रहेगा ई की x plus one minus e की पावर माइनस एक्स प्लस, थोड़ा छोटा कर देते हैं ताकि ज़्यादा एरिया कवर हो पाए। हम्म, ये टर्म एज इट इज़ यहीं पर आ जाएगी, और ये भी इंटेग्रल है और ये भी इंटेग्रल है, इसके चलो अलग कर देते हैं, इसका भी डी एक्स अलग कर दिया, इसका भी डी एक्स अलग कर दिया। जब ये मल्टीप्लाई होगा ये बनेगा ई की पावर ई एक्स प्लस ई की पावर माइनस एक्स प्लस वन। ये क्यों हुआ, क्योंकि ई था और ये ऊपर पावर मल्टीप्लाई हो गई, मल्टीप्लाई क्या मतलब बेस सेम है, पावर्स ऐड हो गई, ठीक है। तो प्लस का एक्स, ठीक, बेस सेम था ई, पावर्स ऐड हो गई। नीचे क्या था, ई की पावर एक्स प्लस ई की पावर माइनस एक्स प्लस वन और इसका डी एक्स प्लस ये क्या है, ई की एक्स माइनस ई की माइनस एक्स प्लस ई, ई की में ई की पावर एक्स प्लस ई की पावर माइनस एक्स, इसका डी एक्स। अब ना तुम एक चीज़ का ध्यान दो, थोड़ा सा ध्यान दो। अब देखो इसका भी इंटेग्रल है, इसका भी इंटेग्रल है, ये क्या टर्म है, ये जो है ना इसका डेरिवेटिव ये पड़ा, एनालाइज कर लो एक बार, इस वाली टर्म का डेरिवेटिव यहाँ पड़ा, ठीक। तो अगर मैं कहूँ, अगर मैं कहूँ कि मैंने मान लिया e की पावर ई एक्स प्लस ई की पावर माइनस एक्स प्लस वन, इस पूरे को अगर मैंने u मान लिया, सपोज u मान लिया, तो उसका du क्या होगा, यानी इसका डेरिवेटिव क्या होगा, डेरिवेटिव यही वाली टर्म आएगी, e की पावर x का, पहले e की पावर x और x के साथ का, यानी ये चलो इंटीग्रल डेरिवेट करके दिखा देता हूँ। तो ये क्या बनेगा, e की पावर e की x प्लस e की minus x plus one into इस पूरी टर्म का डेरिवेटिव e की x माइनस ई की माइनस एक्स, सॉरी यहाँ x था, यहाँ x था, और इसका x माइनस। दैट मीन्स ये जो पूरी टर्म है, ये पूरी टर्म क्या है, ये du है, यानी u का डेरिवेटिव है। तो मैं इसकी जगह जो इंटेग्रल था हमारा उसकी जगह मैं क्या लिखता हूँ, इस किसका इंटेग्रल है, ये du का इंटेग्रल है। सिमिलरली अब मैं कहूँ ये टर्म को अगर मैं इस पूरे को v रख दूँ, ठीक है, v रख दूँ, किसको, e की पावर ई एक्स प्लस ई की पावर माइनस एक्स, इसको मैं अगर v मान लूँ तो इसका डेरिवेटिव क्या होगा, e की पावर ई एक्स प्लस ई की पावर माइनस ई एक्स, ई की पावर माइनस एक्स, और इसका बनेगा ई की एक्स का ई की एक्स, और इसका बनेगा माइनस ई की minus x is equal to d v. ये वही टर्म आई पूरी जो ये था। दैट मीन्स ये क्या है, ये किसका इंटेग्रल है, डी वी का इंटीग्रल है, प्लस कॉन्स्टेंट आएगा जो सी इंटीग्रल के बाद। दैट मीन्स जो आई की वैल्यू है वो क्या आ रही है, u plus v plus c, यही बात है। अब u क्या था, u क्या है यहाँ से, u की वैल्यू तो ये है, v क्या है, v की वैल्यू तो ये है। अब इसको हम यहाँ पर पुट कर देते हैं। जब मैं पुट करूंगा ये बनेगा, u की वैल्यू क्या थी, e की पावर e की पावर x प्लस e की power minus x plus x, और v क्या था, e की पावर e की पावर x प्लस e की पावर माइनस x, ये था, प्लस का c। अब देखो यहाँ से मैं क्या करूँ, e की पावर ई एक्स प्लस ई की पावर माइनस एक्स इंटू में e की पावर x रख दूँ, प्लस e की पावर ई एक्स प्लस ई की पावर माइनस एक्स प्लस ई। यार मैं जानता हूँ कभी इतना कॉम्प्लिकेशन होते हैं ना ई में, तो मन ऐसा करता है क्वेश्चन को ना बीच में छोड़ दूँ, और उस टाइम मन में एक ही बात होती है, I don't care about marks. देखो अब क्या है, ये वाली टर्म और ये वाली टर्म सेम है, तो इसकी टर्म ई की पावर ई एक्स प्लस ई की पावर माइनस एक्स, अंदर बाहर बचेगा ई की power x plus one plus c. अब जब हम इसको कंपेयर करते हैं हमारी टर्म से, टर्म क्या थी, यही था, ये वाली टर्म जो हमारी बनी और साथ में क्या था जी एक्स। दैट मीन्स जो हमारी जो टर्म आई, ये जो टर्म आई ये क्या है, जी एक्स है। जी एक्स की वैल्यू बनकर आ गई ई की पावर एक्स प्लस वन। हमें क्या चाहिए था, हमें चाहिए जी एट ज़ीरो, जी एट ज़ीरो। ये क्या बनेगा, ई की पावर ज़ीरो प्लस वन, ई की पावर ज़ीरो क्या होता है one, one plus one that is two, हमारा आंसर आ जाएगा टू। ठीक है, अब देखो क्वेश्चन ना डिफिकल्ट नहीं है, ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, डी, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। JEEMain 2020 में आया था। देखो इस टाइप का क्वेश्चन हमने आपके पांच क्वेश्चन हैं, पांचों के पांचों इसी टाइप के हैं। दैट मीन्स इस तरह के क्वेश्चंस बार बार आ रहे हैं, आएंगे ही आएंगे इंटीग्रल में, indefinite integral में यही आ रहा है। देखो करना क्या था, पहले इसको मल्टीप्लाई करा, देखा। अब देखो जो टर्म ई के ऊपर बन रही थी, है ना, जो टर्म ई के ऊपर बनी थी, जैसे इस यहाँ पर था, वही उसका डेरिवेटिव बाहर पड़ा था, और यहाँ जो ई के ऊपर पड़ी थी जो टर्म, उसका डेरिवेटिव बाहर पड़ा था। तो हमें पता लगा कि ये क्या है, एक तरह से v का डेरिवेटिव dv, और ये क्या है, u का डेरिवेटिव du, पूरा टर्म। तो हमने पुट कर दिया, उसके बाद इंटेग्रल लिया डी वी का वी और डी यू का यू और कांस्टेंट आ गया, उसमें ये वैल्यू पुट कर दी। इन दो में से क्या देखा हमने कॉमन की, ई की पावर एक्स अलग निकाल देते हैं, तो ये वाली टर्म और ये वाली टर्म कॉमन थी, तो अंदर बचा ई की पावर एक्स प्लस वन। जो कंपेयर करा तो पता लगा कि भाई ये वैल्यू इंटू जी एक्स दे रखा था, तो जी एक्स की वैल्यू ये आ गई। जी एक्स की जैसी वैल्यू आई जी एट जीरो या जो भी दे रखा होता है वो पुट कर दी, यानी जी एट जीरो फाइंड करना, तो इसकी वैल्यू हमें दिख गई कितनी आई, टू। देखो इस टाइप के क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं, ठीक है, बार बार रिपीट हो रहे हैं, तो तुम्हें इस तरह क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी चाहिए। क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं है, बट ये जब आ जाएगा ना तो ऐसा लगता है कि यार बहुत लेंथी हो गया, क्योंकि वहाँ पर जब पेपर में बैठे हो ना, अभी तो तुम कर लोगे किसी तरह, जब एग्जाम टाइम में बैठे हो ना वहाँ पर बहुत दिक्कत हो जाती है। मन में ऐसे आता है कि यार वो लेंथी हो गया, लेंथी हो गया, मेरा टाइम वेस्ट हो रहा है, पता नहीं आंसर आएगा या नहीं आएगा, और लेंथी भी हो गया, टाइम भी बहुत जा रहा है, तो ये चीज़ है ना परेशान करती है वहाँ पे, बट कोई बात नहीं, इट हैपन्स। हम्म, हमें क्वेश्चन गिवन है, अगर sine inverse square root of x plus one by x, अगर यह a x into tangent inverse root x plus b x plus c, c constant of integration है, तो ऑर्डर्ड पेयर ए एक्स और बी एक्स क्या हो सकता है। ठीक है, अगेन उसी तरह का क्वेश्चन है कि एक वैल्यू फाइंड करनी है, इस टर्म्स में आएंगी। ठीक है, यहाँ पर ना क्या करते हैं, एक्स को ना पुट कर देते हैं टेंजेंट स्क्वायर थीटा। जब पुट करूंगा ये बनेगा हमारा इंटीग्रल में साइन इनवर्स स्क्वायर रूट में टेंजेंट स्क्वायर थीटा, नीचे क्या बनेगा one plus tangent square theta क्या होता है secant square theta d x. ये बनेगा इंटीग्रल साइन इनवर्स, ये बनेगा sine square x by cos square x, ये ऊपर आकर कॉस स्क्वायर एक्स, इस पूरे का root d x, cos square x cos square x root में कैंसिल आउट हो गया, ये बना sine square x sine square x का रूट साइन एक्स, तो ये बना sine inverse of sine x d x, जिससे ये कैंसिल आउट होकर आंसर आ जाएगा एक्स डी एक्स। ठीक है, एक्स डी एक्स का integral, x d x, x क्या, एक्स का क्या होगा x square by two plus c, but x क्या था टेंजेंट स्क्वायर थीटा, तो ये बनेगा टेंजेंट की पावर, वेट अ मिनट, हमने पुट करा था एक्स को टेंजेंट स्क्वायर थीटा, तो ये क्वेश्चन ना थीटा में चल रहा था। ठीक है, एक सेकंड रुक जाओ, यहाँ पर ना थीटा थीटा थीटा, ये भी थीटा, ये भी थीटा, और ये डी थीटा में हो चुका था क्योंकि अब थीटा आ गया था।
देखो अब हमारे पास ना दो ऑप्शन हैं, कौन सा, पहला कि हम इसको थीटा में प्रोसीड करें और दूसरा हम इसको वापस एक्स में ले आए। तो मैं क्या कहता हूँ, एक्स में ले आते हैं, ठीक है। थीटा में पुट करने के बाद आगे पता नहीं क्या होगा, हो जाएगा वो भी सॉल्व हो जाएगा, कोई खास बड़ी बात नहीं है, बट हम इसको ना वापस एक्स में ले आते हैं। तो थीटा की वैल्यू क्या आएगी, देखो थीटा की वैल्यू यहाँ से क्या आएगी, root x, tangent inverse root x, ये बनेगा tangent inverse square root of x into d x, ठीक है, ये बना हमारा। और एक्चुअल में ना यहाँ पर हम इसको डी थीटा तभी लिख सकते हैं, देखो एक चीज़ जो हमें ध्यान देनी चाहिए अच्छे से, देखो डी थीटा हम तब लिखते हैं जब ना यहाँ से जो हमने पुट करा था यहाँ पर हम डी एक्स की वैल्यू निकाली होती। अगर मैं यहाँ से डी एक्स की वैल्यू निकालता बनता two tangent theta secant square theta d theta, तो डी एक्स की जगह ये पूरी वैल्यू आती। तो हमने ऐसा कुछ पुट ही नहीं करा, तो हम इसको ना डी एक्स में ही रख रखे थे, डी एक्स में, ठीक है। अब उसके लिए हम डी एक्स की जब वो वाली वैल्यू पुट करती तो हो जाता, बट हमने नहीं करा। अब हम क्या करते हैं, इसको मान लेते हैं, देखो आई लेट रूल लगाते हैं, I L A T E, सबसे पहले क्या है इनवर्स, इनवर्स पहला, तो इसको इंटू कह दो इंटू वन, ठीक है, इसका इंटेग्रल लेना है। ये क्या बनेगा, सबसे पहले टेंजेंट इनवर्स एक्स को फर्स्ट फंक्शन मान लिया, इसको सेकंड मान लिया। ये क्या बनेगा, tangent inverse x as it is, x one का integral x minus tangent inverse x का derivative one by one plus x square और उसका था एक्स डी एक्स। अब देखो टू से मल्टीप्लाई कर दो, टू से डिवाइड कर दो, ये क्या बना, इस पूरे का डेरिवेटिव ऊपर पड़ा, दैट मीन्स इंटीग्रल होके आ जाएगा लॉग में one plus x square plus c. ये था एक्स टेंजेंट इनवर्स एक्स की वैल्यू, ये आ गई हमारी। देखो क्या होता है, अगर नीचे कोई टर्म पड़े ऊपर उसका डेरिवेटिव है तो आंसर में आता है ई ऑफ एफ एक्स, ठीक है, वही हमने लिखा, बट ई ऑफ नहीं, log of f x, E में नहीं लॉग में आता है, ठीक है। अब हमने क्या करना है, यहाँ से कंपेयर करें, a x tangent inverse root x, हाँ भाई, हाँ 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 हाँ, फिर मिस्टेक्स कर दी यार, मिस्टेक्स कर दी। अब देखो यहाँ पर ना, क्योंकि ये स्क्वायर रूट एक्स है, ये इंटेग्रल में थोड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, तो हम क्या कर सकते हैं, रूट एक्स को टी मान लेते हैं या फिर एक्स को टी स्क्वायर, तो डी एक्स की वैल्यू क्या आएगी, टू टी डी टी, यहाँ सब्स्टिट्यूट कर देते हैं, ये बनेगा integral of tangent inverse t into t two t d t, ठीक है, ये टर्म बनेगी। हम क्या करते हैं, टू को तो बाहर रखते हैं और tangent inverse t into t, ये अगेन हमारा क्या है भाई, ये हमारा फर्स्ट फंक्शन और ये सेकंड फंक्शन। जब इसको सॉल्व करेंगे ये बनेगा टू तो बाहर है, ये बना tangent inverse t as it is और ये बना t square by two minus, अब टू मल्टीप्लाई हो जाएगा। यहाँ पर पहले टेंजेंट इनवर्स टी का क्या होगा, one by one plus t square, इसका डेरिवेटिव, और टी का इंटेग्रल क्या होगा, टी स्क्वायर बाय टू। ये बनेगा हमारी term twice of t square by two into tangent inverse t minus, ये टू से टू गया, ये बना t square by one plus t square, इसका डी टी यानी इसका इंटेग्रल। देखो अब फर्स्ट टर्म जो थी वो तो आई t square into tangent inverse t minus, अब देखो यहाँ क्या कर सकते हैं, वन प्लस टी स्क्वायर कर सकते हैं और एक माइनस वन कर सकते हैं। उससे क्या होगा, उससे क्या होगा, पहले वाली टर्म तो बन गई वन, वन का डी टी के साथ करेंगे तो टी, अब ये हो जाएगा प्लस माइनस माइनस से प्लस हो जाएगा और ये बनेगा tangent inverse t integral, okay plus का सी। ये था हमारा t square tangent inverse t. अब मेन बात, टी स्क्वायर किसको पुट करा था, एक्स को, टी स्क्वायर पुट करा था एक्स को, टी पुट करेंगे रूट एक्स को, पुट कर देते हैं, ये बनेगा एक्स, ये बनेगा tangent inverse root x minus root x plus tangent inverse root x plus c. यहाँ से tangent inverse root x common लेते हैं, अंदर बचा x plus one minus root x plus c. हमें कंपेयर करना है, किसका करना है, a x tangent inverse root x. मैं लिखता हूँ यहाँ पर term a x tangent inverse root x plus b x plus c, कुछ इस तरह से टर्म है, plus b x plus c, yes. तो यहाँ से देखो ए एक्स की वैल्यू क्या है, ए एक्स की वैल्यू है एक्स प्लस वन और बी एक्स की वैल्यू क्या है, माइनस का रूट एक्स। तो ए एक्स और बी एक्स इनका ऑर्डर्ड पेयर क्या आएगा, x plus one comma minus root x, ये आना चाहिए। देखते हैं क्या ऑप्शन में कुछ ऐसा है, ऑप्शन में क्या है, x plus one root x. देखो वही है ना हमारा x plus one minus root x minus root x, okay minus root x, D option ये नहीं है क्योंकि ये माइनस का चाहिए था, तो हमारा डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखो आसान क्वेश्चन है, क्वेश्चन में कोई डिफिकल्टी नहीं है, बस उसको इंटीग्रेट करने का तरीका आना चाहिए और जो कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करके आएगा। पर तुम्हें देखो ये क्वेश्चन इस तरह का बार बार आ रहा है, और जो ये वाला क्वेश्चन था ये अगर बात करें ये आया था 2020 में। देखो 2020 के हर पेपर में इस टाइप का क्वेश्चन है, 2020 में भी और 2021 में भी, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, बढ़ते हैं नेक्स्ट पे। हम्म, हमें दे रखा है एफ एक्स की वैल्यू है ये root x by one plus x का whole square d x, x की वैल्यू पॉजिटिव होनी चाहिए और F three minus F one की वैल्यू बतानी होगी। सबसे पहले हम सॉल्व करेंगे, तो देखो एफ एक्स की वैल्यू है जो वो क्या है, root x by one plus x का होल स्क्वायर, इसका इंटेग्रल डी एक्स। देखो यहाँ पर एक्स को पुट कर देते हैं टेंजेंट स्क्वायर थीटा। हम्म, देखो यहाँ से हम वैल्यू जब पुट करेंगे ये बनेगा f x equals to integral of root x that is tangent theta by one plus tangent square theta secant square theta, और उसका स्क्वायर, स्क्वायर भी है तो सीकेंट थीटा की पावर फोर। दोबारा रीराइट कर लेते हैं इसको, सीकेंट थीटा की पावर फोर, ओके। और जब हम इसको डेरिवेट करते हैं डी एक्स की वैल्यू क्या आएगी, two tangent theta secant square theta d theta, तो यहाँ बनेगा two tangent theta into secant square theta d theta. यहाँ से क्या बनेगा, एफ एक्स की वैल्यू क्या आएगी, twice of tangent square theta, नीचे सीकेंट की फोर थीटा ऊपर सीकेंट स्क्वायर थीटा, तो नीचे आएगा सीकेंट स्क्वायर थीटा। ये भी इंटेग्रल में चल रहा है डी थीटा के साथ। ये टर्म क्या बनेगी, ये बना एफ एक्स की वैल्यू क्या आई, देखो ये क्या टेंजेंट स्क्वायर थीटा क्या होगा, two sine square theta by cos square theta, cos square theta secant square theta से कैंसिल आउट हो जाएगा, तो डी थीटा। हमें इसको सॉल्व करना है। देखो ये क्या होता है, याद हो one minus cos two theta क्या होता है, टू साइन स्क्वायर थीटा, तो ये टू साइन स्क्वायर थीटा के लिख दें one minus cos two theta इसका डी थीटा और इंटेग्रल, ये बनेगा theta minus sine two theta by two. किसकी वैल्यू आ गई है, एफ एक्स की वैल्यू, ठीक है।
हम इसको पुट कर देते हैं वापस से, क्या हमने पुट करा था थीटा को, यानी एक्स को टेंजेंट स्क्वायर थीटा, ठीक है, हमने पुट करा था टेंजेंट स्क्वायर थीटा पुट करा था एक्स को, तो यहाँ से थीटा की वैल्यू क्या आएगी, टेंजेंट इनवर्स रूट एक्स। तो यहाँ से मैं पुट करूँगा, ये बनेगा एफ एक्स की वैल्यू, थीटा की वैल्यू क्या थी, टेंजेंट इनवर्स रूट एक्स, और ये क्या बनेगा, देखो साइन टू थीटा क्या होता है, हम्म, टेंजेंट की टर्म्स में वो बनेगा tangent inverse two root x by one plus x, यानी two tangent theta by one plus tangent square theta इस फॉर्म का होता है, तो उससे हमारा ये बनेगा, ठीक है। और एक्चुअली वो साइन इनवर्स में आएगा, है ना, साइन इनवर्स में होता है जो ये फॉर्मूला होता है ना, उसको हम लिखते होते हैं साइन ऑफ साइन इनवर्स इस तरह से, तो जिससे ये चला जाएगा, ठीक है, और बाय का टू रह जाएगा, तो ये बनेगा tangent inverse root x minus root x by one plus x, ठीक है, ये था प्लस का सी। अब हम यहाँ से क्या करते हैं, एफ एट थ्री फाइंड करते हैं। एफ एट थ्री क्या होगा, ये होगा pi by three minus root three by four plus c. अब पुट करना है एफ वन, वन पुट करने में बनेगा pi by four minus one by two plus c. अब जब इन दो को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, लो सब्ट्रैक्ट कर देते हैं यहीं पर, माइनस माइनस प्लस माइनस, ये बनेगा f at three minus f at one equals to pi by three minus pi by four minus root three by four plus one by two, ये चला जाएगा। जब इसको सॉल्व करेंगे बनेगा pi by twelve, four pi minus three pi, pi नीचे twelve minus root three by four plus one by two. देखते हैं क्या आंसर में ऐसा कुछ है। पाई बाय ट्वेल्व, देखो पाई बाय ट्वेल्व कहाँ है, एक तो यहाँ है और एक यहाँ है, पर यहाँ पर माइनस पाई बाय ट्वेल्व है, तो ये नहीं होगा, हमारा ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ये नहीं होगा, ऑप्शन सी हमारा आंसर हो जाएगा। आसान क्वेश्चन है, कोई डिफिकल्टी वाली बात नहीं है, बस जनरल फॉर्मूला लगाना और ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखो इस क्वेश्चन में गिवन है कि cos theta by five plus seven sine theta minus two cos square theta d theta, वो a log to the base e b theta है, बी थीटा का मॉड प्लस सी है, इसका इंटीग्रल कुछ ये आया। अगर ऐसा आया तो हमें बताना होगा बी थीटा बाय ए क्या होगा, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ से सबसे पहले इसको लिख देते हैं cos theta by five plus seven sine theta minus two cos square theta, इसका इंटीग्रल डी थीटा। ये बनेगा cos theta as it is, नीचे five plus seven sine theta, मैं इंटीग्रल लूँ, बात एक ही बात है, माइनस टू, इसको लिखता हूँ one minus sine square theta. उससे क्या होगा, ये ना एक ही टर्म्स में आ जाएगा, यानी साइन में आ जाएगा। ये बनेगा ऊपर वही कॉस थीटा इंटीग्रल का d theta by five plus seven sine theta minus two plus two sine square theta d theta. अब सिंपल सी बात है, यहाँ पर ना हम क्या कर सकते हैं कि साइन थीटा को ना पुट कर दें टी, तो अगर कॉस थीटा डी थीटा की वैल्यू आ जाएगी डी टी, दैट इज इसकी वैल्यू डी टी, यहाँ डी थीटा नहीं आएगा क्योंकि लिख दिया था। ये बनेगा ऊपर डी टी बाय नीचे आएगा two t square plus seven t plus three, two t square plus seven t plus three equals to zero, sorry equal to नहीं इंटेग्रल है। जब हम इसको सॉल्व करते हैं बनेगा two t plus one t plus three, two t square plus three six t plus seven, हाँ टू टी प्लस वन और टी प्लस थ्री, ये दो इसके फैक्टर बनेंगे। जब हम इसको ना मिक्स, मतलब ऐसा होता है ना जो मिक्स फ्रैक्शंस में होता है, इसको सॉल्व करने का तरीका क्या होता है, जब ए एक्स प्लस बी वाले तरीके से करते हैं, ठीक है, ये बनेगा हमारा two by two t plus one minus one by t plus three, कुछ इस तरह बन जाएगा। ठीक, अब हम इसका इंटीग्रल ले लेते हैं डी टी में, जो सोल्व करने में बनेगा वन बाय फाइव बाहर ही बनेगा, ट्वाइस यहाँ log two t plus one by two minus log t plus three, ये बनेगा one by five log two t plus one minus one by five तो कॉमन ही है, minus log t plus three. Light flicker कर रही है। ये बनेगा one by five log of two t plus one by t plus three. ठीक है, ये इस तरह से बन गया। अब हमें क्या दे रखा है, ये आएगा a log to the base e b theta. अच्छा, पहले ना इसको टी को ना हम उसमें ले जाते हैं, हमने क्या पुट किया था, sine theta is equal to t put किया था, तो ये बनेगा हमारा one by five log two sine theta plus one by sine theta plus one. हमें क्या दे रखा है, किससे कंपेयर करना है, a log to the base e बी थीटा का मोड हमें इससे कंपेयर करने के लिए दे रखा है, यहाँ पर प्लस का सी भी आएगा, ठीक है। अब यहाँ से ए की वैल्यू क्या दिख रही है, वन बाय फाइव, बी की वैल्यू क्या दिख रही है, two sine theta plus one by sine theta plus one, ठीक है, ये वैल्यू दिख रही है बी थीटा की वैल्यू, एक्चुअल में बी थीटा की वैल्यू है। तो हमें क्या फाइंड करना है, बी थीटा का मोड बाय ए, तो वो क्या होगा, two sine theta plus one by sine theta plus one, और ए क्या था वन बाय फाइव, तो ऊपर जाकर फाइव मल्टीप्लाई हो जाएगा। देखते हैं क्या आंसर में ऐसा कुछ है। देखो आंसर में ऊपर फाइव कहाँ है, फाइव एक यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है। नीचे क्या आया था हमारा, ऊपर sine theta two sine theta plus one और नीचे क्या है साइन थीटा प्लस वन। यहाँ पर था, यहाँ वन नहीं था, थ्री था, देखो यहाँ थ्री है ना, तो यहाँ पर भी थ्री और यहाँ पर भी थ्री, तो कौन सा ऑप्शन बन रहा है हमारा, ऑप्शन बी इज करेक्ट, ये वाला ऑप्शन हमारा आंसर आ जाएगा। ये नहीं है क्योंकि इसमें ना वैल्यूज उल्टे हैं और ये तो हो ही नहीं सकता। अच्छा क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन है, JEEMain 2020 में देखो किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं। हमें एक साइड दे रखी है उसको इंटीग्रेट करके राइट हैंड साइड का कुछ फंक्शंस दे रखे हैं मिक्स में कि ए और बी की वैल्यू पहचाननी है, फिर उनसे कुछ वैल्यू बनानी है। इस टाइप के क्वेश्चन देखो 2020 के क्वेश्चन में कितने करें अब तक, जितने करें उससे ज़्यादातर 2020 में ऐसे ही क्वेश्चन आ, ठीक है। अच्छे क्वेश्चन देखो, फिर उसी टाइप का क्वेश्चन आ गया है ना, उसी टाइप का। देखो इस क्वेश्चन में क्या है कि आ, इसको इवैल्यूएट करना है और ये टर्म्स आएंगी कुछ जिससे हमें लैम्डा और एफ एक्स का ऑर्डर पेयर बताना है। वही देखो सेम टाइप का क्वेश्चन है JEEMain 2020 में बार बार आ रहा है। देखो इस टाइप का क्वेश्चन जैसे पहले हमने किया, तो मुझे नहीं लगता इस क्वेश्चन में कुछ खास दिक्कत आनी चाहिए। बता देता हूँ क्या करना है, पूरा तुम खुद सॉल्व कर लेना वीडियो पॉज करके। देखो इसको सिंप्लीफाई करेंगे थोड़ा सा, ऊपर बनेगा सीकेंट स्क्वायर थीटा, नीचे बनेगा secant two theta plus tangent two theta. Secant two theta की वैल्यू होती है one plus tangent square theta by one minus tangent square theta, इसकी होती है two tangent square theta by one minus tangent square theta, ठीक है, डी थीटा। क्या बनेगा ये, ऊपर तो था secant square theta, secant square theta बनाया one plus tangent square theta लिख सकते हैं, नीचे one minus tangent square theta भी ऊपर चला जाएगा। क्या बना, one plus tangent square theta plus, ये ना एक्चुअली टू टेंजेंट थीटा होता है, टू टेंजेंट थीटा, ठीक है, ये बना वन प्लस टेंजेंट थीटा का स्क्वायर, ठीक है।
देखो क्या है, अगर मैं इसको थोड़ा सा और चेंज करूँ ना, मैं इसको लिख सकता हूँ, ये ना थीटा में नहीं है ना, टेंजेंट थीटा में है। कैसे बताता हूँ, one minus tangent square theta by one plus tangent square theta, sorry tangent theta का स्क्वायर। जब डी टेंजेंट थीटा इसका डेरिवेट करूंगा, ये क्या बनेगा, secant square theta d theta बन जाएगा। तो मैंने इसको ना इस फॉर्म में लिख दिया। अब देखो इसको मैं लिख सकता हूँ one plus tangent theta one minus tangent theta by one plus tangent theta का स्क्वायर और डी टेंजेंट थीटा, ठीक है ये टर्म। अब यहाँ से ये एक चला जाएगा और ये चला जाएगा, ये बनेगा one minus tangent theta by one plus tangent theta into d tangent theta, ये बनेगा। अब यहाँ से क्या करते हैं, हम इसे थोड़ा सा ना चेंज कर देते हैं। कैसे, टेंजेंट थीटा को ना टी मान लेते हैं। जब टी मानेंगे तो ये इक्वेशन ना डायरेक्ट बन जाएगी। कैसे बनेगी, one minus t by one plus t d t, ये बन जाएगी। इसको जब हम सॉल्व करेंगे, इसका ना इंटेग्रल है, यहाँ पर भी ना इंटेग्रल था, one by one plus t minus t by one plus t d t, इधर भी डी टी था। पहली टर्म बनी log of one plus t, कौन सी टर्म, ये वाली टर्म बनी। दूसरी टर्म को मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, t plus one minus one by t plus one by t plus one, इसको मैंने ये टर्म लिख दिया। जब मैं इसका इंटेग्रल करूँगा, इसका इंटेग्रल करूँगा डी टी के विद रिस्पेक्ट टू, तो बनेगा वन, वन का हो जाएगा t minus log t plus one, ठीक है।
और ऊपर क्या था, ऊपर था log वन प्लस टी और इसके बाद था माइनस। ये टर्म क्या जाकर बनेगी, log of one plus t minus t plus log of t plus one. देखो ये हमने ना इसकी वैल्यू निकाली थी, इसकी वैल्यू जो थी ना वो ये आई, पर इसके बाद ना नेगेटिव आंसर थी क्योंकि नेगेटिव था तो ये नेगेटिव इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया बाद में, ठीक है। अब हमारा जो टर्म है वो बना twice of log one plus t minus t plus c, plus c तो हर जगह ही है, ठीक है। ये हमारी टर्म आई। अब यहाँ पर ना हम वापस से ना वो वैल्यूज पुट कर देते हैं, कौन सी, कि जो t की वैल्यू थी ना टेंजेंट t थी, तो इसके लिए देते हैं two, two log one plus tangent theta minus tangent theta plus c. अब हम कंपेयर कैसे कर रहे हैं, लैम्डा टेंजेंट थीटा से कंपेयर कर रहे हैं, lambda tangent theta plus two log f x plus c, two log to the base e f x plus c, इससे कंपेयर कर रहे हैं तो लैम्डा की वैल्यू तो दिख रही है यार माइनस वन, और एफ एक्स की वैल्यू क्या दिख रही है, one plus tangent theta. Simple. हमें क्या चाहिए, लैम्डा और एफ एक्स की वैल्यू, मतलब उसका ऑर्डर्ड पेयर क्या आएगा, लैम्डा और एफ एक्स की minus one comma one plus tangent theta, ये आएगा। देखते हैं कौन सा ऑप्शन है ऐसा, minus one one plus tangent theta, जो कि हमारा ऑप्शन सी है, ये करेक्ट हो जाएगा। देखो एक टाइप के क्वेश्चंस कितने सारे कर लिए, पूरी प्रैक्टिस होगी इस टाइप की, तो कि हमें तुम्हें पता होना चाहिए कि इस टाइप के क्वेश्चन किस तरह सॉल्व किए जाते हैं। देखो इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, हमें बोला है इंटेग्रल बताना है इसका। थोड़ा सा इसको ना सिंप्लीफाई करते हैं, कैसे इसको लिख दूँ, one by x minus three की power six by seven into x plus four की पावर एट बाई सेवन है। थोड़ा सा चेंज करते हैं, इसको लिखते हैं वन एक्स माइनस थ्री की पावर सिक्स बाई सेवन, इसको क्या मैं लिख सकता हूँ, एक्स प्लस फोर की power six by seven into x plus four की पावर स्क्वायर, क्या लिख सकते हैं ऐसे।
The next question is f dash x की वैल्यू है tangent inverse secant x plus tangent x. ठीक है, ये वैल्यू हमें गिवन है। एक्स की value minus pi by two से पाई बाई टू के बीच में लाई करती है और कहा है कि अगर f at zero is zero, ठीक है, एक्स की वैल्यू अगर जीरो है तो फंक्शन की वैल्यू जीरो है, तो एफ एट वन इसकी वैल्यू क्या होगी ये बताना होगा। सबसे पहले हमें इसको सोल्व करना, हम लिख देते हैं इसे टेंजेंट इनवर्स, इसको लिखते हैं one by cos x plus sine x by cos x, ये बनेगा tangent inverse one plus sine x by cos x. ठीक है, अब आपको ये बात पता होगी, इसको हम लिख सकते हैं tangent inverse one plus minus of minus of cos pi by two plus x, that is cos 90 plus theta, that is minus sine theta और माइनस ऑफ माइनस प्लस। ठीक है, समझ गए, डिवाइड बाय कोस एक्स। अब कोस एक्स को मैं क्या लिख सकता हूँ, sine pi by two plus x, sine 90 plus theta that is cos theta. अब हम इसे कैसे लिख सकते हैं, टेंजेंट इनवर्स ये बना one minus cos pi by two plus x by sine pi by two plus x. इससे क्या हुआ, हमारे जो एंगल्स है ना वो सेम रहे। ठीक है, इसको क्या देखो, ये फॉर्मूला है one minus cos two theta, ये क्या होता है two sine square theta by two, that is pi by two का half pi by four, x का हाफ एक्स बाय टू। ठीक है, बाहर क्या है टेंजेंट इनवर्स, नीचे साइन टू थीटा क्या होता है two sine theta by two, that is pi by four plus x by two cos theta by two, cos x by two plus pi by four. अब देखो ये स्क्वायर से, ये स्क्वायर से ये टर्म चली जाएगी, ये क्या बनेगा टू से टू चला जाएगा, साइन एंगल बाय कोस का एंगल ये बनेगा tangent inverse of tangent pi by four plus x by two. ठीक है, जिससे टेंजेंट इनवर्स से टेंजेंट चला जाएगा, हमारी वैल्यू आएगी pi by four plus x by two. ये किसकी वैल्यू आई है, ये है ये एफ डैश एक्स की। ठीक है, ये वैल्यू आई है एफ डैश एक्स की। हमें क्या बोला, हमें कहा है अगर एफ एट जीरो जीरो है, ओके, अगर हमें किसी का डेरिवेटिव पता है तो हमें वो फंक्शन बनाने के लिए हम क्या करते हैं, उसको इंटीग्रेट करते हैं। तो हम क्या करते हैं, इसको इंटीग्रेट कर देते हैं, pi by four plus x by two का इंटीग्रेशन करते हैं डी एक्स के साथ। इधर जब इसका इंटीग्रेशन करेंगे ये बन जाएगा एफ एक्स। ठीक, अब जब हम इसका इंटीग्रेशन करेंगे बनेगा pi by four x plus x square by two, x का x square by two by two already तो by four is equal to f x. Actual में क्या था, जब एफ डैश एक्स का था इसका इंटीग्रेट होकर एफ एक्स ऑलरेडी आ चुका था, ठीक है। हमें क्या बोलता है, एफ जीरो पे जीरो है, दिख रहा है, जब जीरो पुट करेंगे तो ये जीरो, ये भी जीरो और ये भी जीरो दिख रहा है हमें। तो एफ एट वन चाहिए, एफ एट वन, तो एफ एट वन क्या आएगा, ये बनेगा pi by four plus one by four, जिसकी वैल्यू क्या बनेगी, pi plus one by four. देखते कौन सा ऑप्शन है, option number A is correct, ठीक है। आसान क्वेश्चन है जो JEEMain 2020 में आया था, बढ़िया क्वेश्चन है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, दैट इज हमारा क्वेश्चन नंबर 152। चलो हमें गिवन है एफ एक्स, एफ एक्स की वैल्यू है sine of tangent inverse x plus sine of cotangent inverse x, इसका स्क्वायर माइनस वन, जहां पर मोड एक्स की वैल्यू ग्रेटर देन वन है, d y by d x की वैल्यू है one by two of d by d x, sine inverse f x, ठीक है। देखने में तो भाई ठीक ठाक लग रहा है। वाई एट रूट थ्री की वैल्यू है पाई बाय थ्री, ओके, तो y at minus root three की वैल्यू बताने कोई बात नहीं, करते हैं। हमें देखो सबसे पहले ये गिवन है कि d y by d x की वैल्यू वो दे रखी है one by two of d by d x, मतलब किसका डेरिवेटिव है, साइन इनवर्स एफ एक्स का, ठीक है। तो यहाँ से इसको लिखते हैं two d y by d x equals to d by d x of sine inverse f x. अब इंटीग्रेट करते हैं दोनों साइड, इंटीग्रेट कर देते हैं, तो ये तो बनेगा with respect to x obviously, तो ये बनेगा टू वाई, ये बनेगा डेरिवेटिव से इंटीग्रेशन खत्म हो जाएगा, ये बनेगा साइन इनवर्स एफ एक्स, ठीक है। साइन इनवर्स एफ एक्स की वैल्यू आ गई टू वाई, ओके। अब हम क्या करते हैं, एफ एक्स को देखते हैं। जब ये एफ एक्स को हम आ, ये क्या है, sine inverse sine of tangent inverse x ये है plus sine of cotangent inverse x, तो मैं इसको लिख सकता हूँ sine of pi by two minus tangent inverse x इसका स्क्वायर माइनस वन। देखो क्या है, ठीक है, मैंने क्या कर दिया, कोटेंजेंट इनवर्स एक्स था जो, उसको लिख दिया pi by two minus tangent inverse x, ठीक है। अब ये जो एफ एक्स था वो क्या रहा, sine of tangent inverse x plus sine 90 minus theta, तो ये बनेगा cos 90 minus cos theta, that is cos of tangent inverse x.
square minus one. अब क्या करते हैं, इनका स्क्वायर ओपन कर देते हैं कि a square plus b square plus two a b, that is sine tangent inverse x इसका square plus cos square tangent inverse x plus two sine tangent inverse x cos tangent inverse x minus one. देखो sine square plus cos square और माइनस वन ये तो गायब हो गए। तो हमारे जो एफ एक्स की वैल्यू है वो क्या बनी, two of sine tangent inverse x cos tangent inverse x, ठीक। अब देखो क्या है, two sine A cos A, तो होता है sine two tangent inverse x. किसकी वैल्यू आ गई, एफ एक्स की। और यहां से कर सकते हैं अगर साइन इनवर्स एफ एक्स मतलब साइन उधर चला जाए तो साइन इनवर्स एफ एक्स की वैल्यू आएगी टू टेंजेंट इनवर्स एक्स। देखो ये देखो, अब हमें ना ऊपर साइन इनवर्स एफ एक्स था, साइन इनवर्स एफ एक्स था, ठीक है, तो इसकी वैल्यू क्या थी, टू वाई। तो मैं अब इस वाली वैल्यू को टू वाई के इक्वेट कर देता हूँ, किसको, इसको टू वाई के, जिससे हमारे वाई की वैल्यू आ गई टेंजेंट इनवर्स एक्स। हमें क्या फाइंड करना है, वाई की वैल्यू टेंजेंट इनवर्स एक्स है, तो हमें क्या वैल्यू निकालनी है, tangent inverse at minus root three. क्यों, क्योंकि हमें बोला था y at minus root three, यानी y of minus root three की वैल्यू आनी चाहिए थी। दैट इसका मतलब क्या है कि x की वैल्यू अगर माइनस रूट थ्री है। अब देखो हम क्या सोचेंगे, सिंपल सी बात है, हम सोचेंगे अरे नेगेटिव वैल्यू है तो हम इसके ना सारे के सारे एंगल्स निकालने लग जाएंगे, है ना। क्वाड्रेंट्स में देखेंगे कि सेकंड क्वाड्रेंट में, क्योंकि सिंपल सी बात है टेंजेंट की वैल्यू यहाँ और यहाँ नेगेटिव होगी, तो हम देखेंगे pi minus pi by three, pi plus pi, two pi minus pi by three, ये देखने लगेंगे, बट वो गलत हो जाएगा। क्यों, क्योंकि टेंजेंट इनवर्स एक्स की प्रिंसिपल वैल्यू है वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में लाई करती है। और कोई भी वैल्यू, जैसे कि अगर सेकंड क्वाड्रेंट की बात करें, अब रूट थ्री क्या होता है, सिक्सटी पर होता है, है ना, यानी पाई बाई थ्री पे होता है, तो यहाँ पर जो इसमें वैल्यू देखेंगे वो क्या होगा, pi minus pi by three देखेंगे, जो कि आएगी टू पाई बाई थ्री, और हम टू पाई बाई थ्री पे टिक मार्क कर देंगे सही हो गया, पर उसकी value minus pi by two और पाई बाई टू के बीच में तो नहीं है, तो बड़ी वैल्यू है। तो सिंपल सी बात है, ये वैल्यू कब होती है, tangent inverse minus root three कब होता है, माइनस पाई बाई थ्री पर होता है, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखना, हम इसके प्रिंसिपल वैल्यू देखनी है और हम क्या ढूंढेंगे, अलग अलग आंसर ढूंढने लगेंगे। और देखो ऑप्शन इन्होंने दोनों दे रखे हैं, टू पाई बाई थ्री भी दे रखे हैं, फाइव पाई बाई सिक्स भी दे रखे हैं, दोनों दे रखे हैं, इसीलिए दे रखे हैं क्योंकि हम ये बेसिक मेथड लगाएंगे और हम टेंजेंट इनवर्स की ना रेंज नहीं देखेंगे, हम ये भूल जाएंगे कि रेंज क्या, इसीलिए उन्हें पता है बात, उन्हें पता है तुम्हें देखोगे। और सिंपल सी बात है, ये तो वैसे ही नहीं हो सकता था, हो ही नहीं सकता था, तो इकलौता answer minus pi by three, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं।
देखो ये ना वैसे ही क्वेश्चन है, JEEMain 2020 में आया। किस टाइप का क्वेश्चन, जैसे हमने अभी पीछे करे हैं। क्या क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं भाई, एक वैल्यू दे रही है कोई एफ एक्स की, उसको इंटीग्रेट करेंगे तो ना कुछ वैल्यू आएगी। एक तो आएगी one plus sine raised power six x, ये तो आएगा ही आएगा, तो हमें एक एफ एक्स आएगा साथ में। तो हमें क्या बताना है, एक तो लैम्डा चाहिए होगा हमें, लैम्डा और एक एफ एक्स, और उनको सॉल्व करना है, उसकी वैल्यू सब्स्टिट्यूट करनी है। सेम टाइप का क्वेश्चन है जो बार बार आ रहा है, करते हैं इसको सॉल्व। ठीक है, सबसे पहले हम इस फंक्शन को सॉल्व करते हैं, लेफ्ट हैंड साइड वाले को। इसमें क्या दे रखा है, अगर हम ना साइन एक्स को टी सब्स्टिट्यूट कर दें तो हमारा आएगा कॉस एक्स डी एक्स की वैल्यू डी टी। तो हमारा फंक्शन बनेगा इंटीग्रल में, ऊपर कॉस एक्स डी एक्स की जगह तो आ जाएगा डी टी, नीचे क्या बचेगा sine cube x that is t cube into one plus t की पावर सिक्स की पावर टू बाई थ्री। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, टी की पावर सिक्स कॉमन ले लेते हैं। देखो क्या होगा इंटीग्रेशन में डी टी बाय टी की पावर थ्री तो था ही, अब टी की पावर सिक्स कॉमन लेते हैं, पर टी की पावर सिक्स थोड़ी आएगा, वो टी की पावर सिक्स की पावर टू बाई थ्री कॉमन आएगा, अंदर बचेगा वन बाई टी की पावर सिक्स प्लस वन और इसकी पावर टू बाई थ्री। अब देखो इसको सॉल्व करो, टी की power six into two by three, three इसको कट करेगा टू पर, तो कितना बना टी की पावर फोर। टी की पावर थ्री बाहर है, टी की पावर फोर और आ गया, तो टी की पावर बनी सेवन। ये क्या बना one plus one by t की पावर सिक्स की पावर टू बाई थ्री। ठीक है, इतना बना ये किस में है अंडर इंटेग्रल। हम इसको जब सोल्व करेंगे, हम क्या करते हैं, इसको मान लेते, सब्स्टिट्यूट कर देते हैं, one plus one by t की पावर सिक्स को मान लेते हैं, सपोज you मान लिया। तो जब हम इसका डेरिवेट करते हैं, ठीक है, डेरिवेट करेंगे क्या बनेगा, देखो वन प्लस टी की पावर माइनस सिक्स थी is equal to u, derivate करेंगे मैंने माइनस सिक्स टी की power minus six minus one d t is equal to d u, that is one by t की पावर सेवन डी टी की वैल्यू क्या आ गई minus one by six d u. तो यहाँ पर जो ये वाला इंटेग्रल है ये क्या बनेगा, अब ये बनेगा डी यू, बाहर माइनस वन बाई सिक्स है इसको बाहर रखेंगे, और one by seven d t यानी इस पूरे की वैल्यू थी जो वो हमने ये सब्स्टिट्यूट कर दी, और ये क्या था यू, यू की पावर टू बाई थ्री, तो ऊपर आकर ये बनेगा यू की power minus two by three, simple. तो माइनस वन बाई सिक्स तो बाहर, अच्छा और साथ में क्या है integral, minus one by six तो बाहर, इसका इंटीग्रेट करेंगे तो क्या बना यू की power minus two by three plus one by minus two by three plus one. ठीक है, क्या बनेगा माइनस वन बाई सिक्स तो बाहर, अंदर बना यू की power one by three divided by one by three.
ठीक, तो u क्या था, one plus one by T की पावर सिक्स, उसकी पावर वन बाय थ्री। अब देखो सिक्स और वन बाय थ्री तो टू, तो बाहर आ गया माइनस वन बाय टू। अब t किसको पुट करा था, साइन एक्स को, वापस से सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। ये क्या बनेगा, minus one by two, one plus one by sine की पावर, साइन एक्स की पावर सिक्स और इस पूरे की पावर वन बाय थ्री। ठीक है, अब हमें क्या सॉल्व करना है, कंपेयर करना है किससे, किससे कंपेयर करना है इसको, एफ एक्स इंटू, चेक करते हैं, one plus sine six x. हम्म, ये कैसे हुआ भाई, हमने इधर तो ऊपर तो साइन की पावर वन प्लस साइन की पावर सिक्स एक्स आ रहा है, ये गलत कैसे हो गया, चेक कर लेते हैं एक बार। ये हमारा था, हमने लिया u की वैल्यू क्या ली, one plus one by T की power six, that is one plus T की power minus six, minus six T की power minus seven, d t is equal to d u, T की power minus seven that is one by T की power seven, d t is equal to one by six d u. यहाँ पर हमने पुट किया और जो नीचे वैल्यू थी one plus one by T की पावर सिक्स को यू, यू की टू बाई थ्री ऊपर आके minus two by three, minus two by three plus one, minus two by three plus one, U की पावर वन बाई थ्री, यू क्या था one plus one by T की पावर सिक्स, इसकी पावर वन बाई थ्री। यार ये तो बात नहीं बनी, मतलब इसमें कॉम्प्लिकेशंस होगी थोड़ी सी, हमें इसको ना और अरेंज करना पड़ेगा, उससे तो काफ़ी लेंथी हो जाएगा। थोड़ा सा ना चेंज कर लेते हैं। नहीं यार ठीक है, हम ठीक किया हमने, हम थोड़ा सा ना इसको चेंज ही कर लेते हैं आगे जो भी टर्म्स बनेंगे। बने one minus one by two sine की power six x plus one by sine raise to power six x. ठीक है, ऊपर वाले की पावर थी वन बाई थ्री या नीचे वाले की पावर थी वन बाई थ्री, ये कुछ नहीं है। इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं, माइनस वन बाई टू, ये तो सही बन गया, साइन की raise to power six x plus one, इसकी पावर वन बाई थ्री। नीचे क्या बना, साइन सिक्स की six into one by three that is sine square x, sine square x, sine square x का कुछ करना पड़ेगा, देखते हैं इसको कुछ क्वेश्चन में दे रखा।
हम्म, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। हम क्या करते हैं, इसको ना कंपेयर करते हैं। कंपेयर किससे करना है, इसको कंपेयर करना है f x sine raise power six plus one, इसकी पावर वन बाई लैम्डा थी ना, तो हम यहाँ से देखते हैं एफ एक्स की वैल्यू क्या है, minus one by two sine square x, और लैम्डा की वैल्यू क्या है थ्री। हमें क्या चाहिए, लैम्डा और एफ की वैल्यू पाई बाई थ्री पर, lambda into f at pi by three. तो लैम्डा की वैल्यू तो three, f at pi by three बनेगा one minus one by two sine square pi by three, जिसकी वैल्यू आएगी minus three by two sine square pi by three. Sine pi by three क्या होता है, root three by two, root three by two का स्क्वायर थ्री बाई फोर, टू से टू कैंसिल आउट हुआ, ये बनेगा ऊपर माइनस का टू। देखते हैं क्या आंसर में ऑप्शन है, बिल्कुल है, जो हमारा ऑप्शन बी है ये करेक्ट हो जाएगा। एक्चुअल में ना क्या हुआ, हमने बिल्कुल सही किया, इसमें थोड़ा ध्यान देना पड़ा कि ये साइन स्क्वायर है, फिर मुझे लगा ख़राब ना हो रहा हो ये क्वेश्चन, बट नहीं, वो एफ एक्स से कंपेयर करा ना तो फंक्शन में कुछ भी आए वो चलेगा, फंक्शन की कोई दिक्कत नहीं है, वो आएगा चलेगा। जनरली जो इस टाइप के हमने क्वेश्चन किया ना उसमें फंक्शन की वैल्यू ना कोई सिंपल एक्स वगैरह में आ जाती है, फंक्शन की वैल्यू एक कांस्टेंट में आ जाती है, बट इसमें फंक्शन की वैल्यू साइन में आई। ठीक है, देखो सेम टाइप के क्वेश्चन जो बार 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 रिपीट हो रहे हैं। ट्वेंटी ट्वेंटी के अब तक हमने कितने सारे क्वेश्चंस कर लिए जिसमें सेम टाइप की चीज़ करनी है। सोच के देखो कितने क्वेश्चंस किए हमने इस तरह के अभी तक। सॉरी, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। एक मिनट, मैं ना अपना माउस उठा लूँ, नीचे गिर गया। हम्म, ओके, अरे देखो फिर से वही क्वेश्चन, उसी टाइप का क्वेश्चन आ चुका है। देखो वही कि हमें लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करना है, राइट हैंड साइड के उससे कंपेयर करना है और एफ एक्स की वैल्यू बतानी होगी। तो आई थिंक ये क्वेश्चन तुम कर पाओगे क्योंकि इस टाइप के हमने काफ़ी सारे क्वेश्चंस कर लिए। तो इसका जो भी आंसर आए वो कमेंट में ज़रूर बताना, ठीक है। आई थिंक ये कर सकते हो, integrals वाला ही है, ठीक है। तो इसको कमेंट में बताना। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। हम थोड़ा सा चेंज करें इसमें, अगर चेंज मतलब थोड़ा अलग तरह से लिखना चाहें कि बनेगा टेंजेंट स्क्वायर एक्स, एक इसको कर देते हैं सीकेंट स्क्वायर एक्स अलग कर देते हैं और एक सीकेंट की पावर फोर एक्स थोड़ा अलग कर देते हैं डी एक्स।
नीचे इसमें से हम ना कॉमन लेते हैं, ये क्यूब एक्स और क्यूब एक्स, तो यहाँ से मैं कॉमन लेता हूँ टेंजेंट क्यूब एक्स, अंदर बचेगा tangent square x plus one plus one into tangent square x plus one, और इस पूरी टर्म का स्क्वायर। ये ऊपर जो बना, ऊपर ना हम क्या करते हैं, आ, हमें पता है ना ये वाला formula one plus tangent square x is equal to secant square x, ठीक है। तो सीकेंट स्क्वायर एक्स की जगह हम ये पुट कर देते हैं, तो ये बनेगा, पहले तो था टेंजेंट स्क्वायर एक्स, फिर बनेगा one plus tangent square x इसका स्क्वायर और secant square x d x. मतलब मैंने इसकी जगह पुट कर दिया, ये तो एज इट इज था, और सीकेंट स्क्वायर एक्स ऐसे ही, secant square x as ही क्यों रखा, क्योंकि जब मैं टेंजेंट एक्स को टी पुट करूंगा तो secant square x d x d t बन जाएगा। नीचे क्या बना, नीचे देखो tangent cube x plus one इसका स्क्वायर और tangent square x plus one इसका स्क्वायर, ठीक है। देखो अब, देखो अब एक चीज ना और देखो, ये tangent square x plus one का स्क्वायर, ये tangent square x plus one का स्क्वायर ही कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। तो हमारे पास क्या बचा, एक तो tangent square x into secant square x d x और tangent cube x plus one इस पूरे का होल स्क्वायर। अब ध्यान से देखो, अगर मैं पुट करता हूं क्या, tangent cube x plus one को you put कर देते हैं, तो ये बनेगा three tangent square x secant square x d x is equal to d u, that is tangent square x secant square x d x. इसकी वैल्यू क्या आ गई, डी यू बाई थ्री, और नीचे ये क्या बना, यू का स्क्वायर, ठीक है। तो d u by u integral में है, इंटीग्रेट होगा, डी यू बाय पहले थ्री था ना, डी यू बाय थ्री और यू, यू को मैं ना ऊपर ले जाता हूँ, यू की पावर माइनस टू, ठीक है। एक्चुअल में हम कभी भी डी यू पहले नहीं लिखते होते, डी यू हमेशा बाद में लिखते हैं, जिसके विद रिस्पेक्ट टू करें बाद में लिखते हैं, ठीक है। तो यू की पावर माइनस टू, की power minus two plus one by minus two plus one, नीचे है वन बाय नीचे थ्री है, और ये हो गया integrate one by three one by u और साथ में माइनस वन। अब यू क्या था, यू क्या था, tangent cube x plus one, put कर देते हैं minus one by three one by tangent cube x plus one, ये हमारा यू आ गया। अब हमें क्या फाइंड करना था, यही फाइंड करना था। क्या आया, माइनस वन बाई थ्री, देखो माइनस वन बाई थ्री कहाँ है, ये रहा, यहाँ पर है, ठीक है, यहाँ पर है। बस एक फ़र्क ये था कि हमने ना कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन नहीं लगाया था, कांस्टेंट और आ गया, प्लस सी आ गया, कॉमन चीज़ है, सी तो आना ही आना होता है, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। देखो क्या कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन है, नहीं है, डिफिकल्ट नहीं है, आसान है, थोड़ा सोचना बस। JEEMain ट्वेंटी ट्वेंटी में आया, ट्वेंटी एटीन में आया था।